सब्सक्राइब कीजिए Only MS World को और बेल ऐगन को दबाएए हमारे नए वीडियो देखने के लिए तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि MS World में जो टेक्स हम लिखते हैं यानि कि जो पैराकर आप में जो टेक्स होते हैं उसको हम जस्टिफाई कैसे करते हैं आपके सामने दो पेज हैं ठीक है राइट हैं यह जो पेज है यह जस्टिफाई में किया हुआ है अब आप देख रहे हैं इसमें बॉडर जो है एक्डम इक्वल है दोनों तरप से कोई मतलब कहीं कम या कहीं जादा नहीं है और लेफ्टहंड साइड मे जो टेक्स मैं लिखा हुआ है is same text मैंने यह पर जस्टिफाई किया हुआ और जो टेक्स्ट है इसको select कर दिया और ऊपर जाए ये home section में, हमें shortcut भी बताऊंगा और general method भी बताऊंगा जो icon में दिया होता है, यानि जो tab इसका दिया होता है justify करने का, ठीक है, तो पहले समझ लेते है normal method जो हम use करते हैं, मलब tab में click करके, तो उपर ribbon में कई सारे option आपको यहां पर show हो रहे है, home insert page layout, तो हमें जाना है basically home में, ठीक है, अब जब आप home में जाएंगे तो यह रहा आपका justify का option, ठीक है, यह दिख रहा है, इस पर एकदम equal दिखा रहा है, जो भी lining इस पर दिखा रही है, ठीक है, जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आप देखेंगे, आपका जो paragraph हो एकदम justify हो जाएगा, ठीक है, बस यह simple हमने click किया और यह देखिए, जो भी paragraph में, तो भी text है एकदम justify, एकदम proper alignment में, एकदम shape में आ गया, ठीक है, अब shortcut भी समझ लेते हैं, मैं वापस से चलता हूँ, अब shortcut क्या है, अगर माल लीजे मुझे मुझे, मैं icon पर नहीं जाना चालता है, simple shortcut इसके लिए है, control plus J, तो जैसी मैं control के साथ J प्रेस करूँगा, तो आप देखेंगे, सारे text एकदम alignment में आ गया, तो बहुत simple है, ठीक है, तो इस तरह से आप text को justify कर सकते हैं, ठीक है,